जय हिंद, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study YouTube channel में। इस वीडियो में बात करेंगे कि ssc mts kya hai, इसके बारे में आप लोगों को इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। इसमें हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर, जैसे कि इसमें क्या-क्या काम जो है काम करना पड़ता है। दूसरी चीज़ Salary यहाँ पर कितनी होती है, प्रमोशन कब और किस प्रकार से होता है, और यहाँ पर 5 फरवरी 2021 से इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू है, है ना। तो यहाँ पर पूरी बेसिक से लेकर एडवांस जो भी जानकारी इस भर्ती से जुड़ी हो सकती है यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसके फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ परीक्षा ऐप के बारे में। एसएससी, रेलवे, बैंक या किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए अगर आप टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं तो परीक्षा ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। अगर आप यहाँ पर मेरा कोड सुपर फोर्टी यूज़ करते हो तो आप लोगों को 40% तक का जो है ऑफ यहाँ पर मिल जाएगा। ssc mts के लिए भी जल्द यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हो जाएगी, तो यहाँ पर आप इसको जो है परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कुछ बेसिक डिटेल्स, जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो ssc MTS 2021 के लिए क्या Qualification यहाँ पर रहने वाली है। तो यहाँ पर आप अगर 10वीं पास है किसी भी राज्य से, किसी भी बोर्ड से, तो इसके ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या एज रहती है इसके लिए, तो यहाँ पर आपके 18 से लेकर 25 साल तक की यहाँ पर एज जो है रहती है। और फिर यहाँ पर कैटेगरी वाइज आप लोगों को एस टी एस सी है आप तो आपको जो है 3 साल की छूट यहाँ पर दी जाती है। अगर आप ओ बी सी है तो आपको यहाँ पर 2 साल की छूट जो है दी जाती है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ सुधार कर लीजिएगा, जो कि आपके एस टी एस सी है उनको 5 साल की छूट होती है और ओ बी सी के लिए 3 साल की छूट होती है, है ना। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसका एग्ज़ाम पैटर्न किस प्रकार से रहता है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि 2 स्टेज में इसकी एग्ज़ामें होती है। पहला पेपर जो होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, जिसमें आपको 100 क्वेश्चन जो है यहाँ पर पूछे जाते हैं, जिसके लिए आप लोगों को यहाँ पर जो समय दिया जाता है वो 90 मिनट का समय दिया जाता है। दूसरा यहाँ पर जो पेपर होता है वो आप लोगों का यहाँ पर जो है और आप लोगों को निबंध लेखन लिखना पड़ता है, जो कि यहाँ पर आप लोगों का सिंपल होता है, जो कि 8वीं अनुसूची में जो भी भाषा जो है रखी गई है उसमें आप लोगों को जो है निबंध लिखना होता है, जो कि यहाँ पर 50 अंकों का ये पेपर होता है, जिसके लिए 40 मिनट का जो समय वो हैंडीकेप के लिए और जो जनरल स्टूडेंट है उनको 30 मिनट का समय जो है दिया जाता है। यहाँ पर देखेंगे पेपर 1 का Syllabus किस प्रकार से रहता है। तो यहाँ पर आप लोगों के जो है 4 जो है यहाँ पर सब्जेक्ट जो है पूछे जाते हैं पेपर 1 में। पेपर 1 क्वालिफाई करने के बाद ही आप लोगों को पेपर 2 के लिए यहाँ पर एलिजिबल किया जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे किस टाइप से Syllabus है। तो जनरल इंग्लिश आप लोगों का पूछा जाता है 25 क्वेश्चन, जो कि 25 अंकों के लिए रहता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें जनरल अवेयरनेस की, तो यहाँ पर आपको 25 जो है क्वेश्चन रहते हैं, जिसके लिए 25 नंबर के यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
ठीक है, मैथ्स की अगर बात करें तो 25 यहाँ पर क्वेश्चंस रहते हैं और रीजनिंग के भी यहाँ पर 25 क्वेश्चन रहते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों का ये Syllabus रहता है, जो कि काफ़ी छोटा Syllabus इसका रहने वाला है। दूसरी चीज़ यहाँ पर अगर हम बात करें तो 90 मिनट का आपको समय दिया जाता है। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपको 120 मिनट का समय दिया जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि क्या-क्या यहाँ पर काम जो है करना पड़ता है। देखिए, सबसे पहला यहाँ पर चौकीदार या वार्ड ड्यूटी करना, ये आप लोगों का काम यहाँ पर होता है एमटीएस के अंतर्गत। दूसरा, बिल्डिंग तथा उसके आसपास के एरिया की साफ़ सफाई जो है इसका यहाँ पर जो है काम रहता है। तीसरा काम है कार्यालय की साफ़ सफाई करना, ठीक है। चौथा है फोटोकॉपी करना तथा फैक्स करना, ये भी काम यहाँ पर जो है दिया जाता है आप लोगों को। आपके नंबर के अनुसार क्या पोस्ट मिली है उसके अकॉर्डिंग काम, काम जो है डिसाइड होता है। पार्क, पौधे, कमरों का जो है ध्यान रखना, ठीक है। दूसरा चीज़ यहाँ पर आप लोगों को आपके, अगर आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा है या फिर उससे संबंधित योग्यता है तो उससे संबंधित फिर आप लोगों को जो है वर्क यहाँ पर दिया जाता है। तो आईटीआई वालों को भी यहाँ पर बेनिफिट रहता है। दूसरा यहाँ पर कमरों तथा फर्नीचर की सफाई करना, ये भी यहाँ पर काम रखा जाता है। साथ में कार्य कर रहे अधिकारी के द्वारा दिए गए कार्य करना, ठीक है, जो भी वो ऑफिसर्स काम बताते हैं उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को काम करना पड़ता है। ये तो बात हो गई यहाँ पर क्या काम करना पड़ता है। अब बात करते हैं Salary और प्रमोशन की। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है 5200 से लेकर आप लोगों के 20200 तक जो है यहाँ पर आप लोगों को Salary पोस्ट वाइज मिलती है। ग्रेड पे की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को अठारह सौ रुपये ग्रेड पे मिलता है, जो कि सातवें वेतनमान के अनुसार ये रहता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का कुछ यहाँ पर Salary का रहता है इस प्रकार से। दूसरी चीज़ यहाँ पर प्रमोशन की बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पर ऑफिस में जो है जिस प्रकार से भी आप लोगों को कार्य दिया जाता है उस अकॉर्डिंग अगर आपका कार्य अच्छा रहता है तो फिर यहाँ पर आप लोगों को थोड़े ऊंचे लेवल पे जो है यहाँ पर, अ, पोस्टिंग आप लोग आप लोगों की हो जाती है। आपके काम में थोड़ी सी यहाँ पर जो है आप लोगों को छूट मिल जाती है, काफ़ी कुछ फिर आप लोगों के व्यवहार पर भी जो है डिपेंड करता है। तो ये इस प्रकार से कुछ जो है रहता है ssc MTS के बारे में जो भी जानकारी थी आप लोगों को मैंने इस वीडियो में प्रोवाइड करवा दी। अगर आपके कोई डाउट है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।